हेलो दोस्तों, मैं सफी सर आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल Aafiya chemistry point में। आज की वीडियो में जो है बाबू आप लोग को 12th organic chemistry के एक वेरी वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट धांसू तगड़ा जबरदस्त अभिक्रिया के बारे में क्या करेंगे बाबू इस वीडियो में आप लोग को बतलाएंगे। अभिक्रिया आपका है Wurdz Fiting अभिक्रिया, और ये वाला अभिक्रिया जो है ना बाबू वेरी वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है 2024 बोर्ड एग्जाम बोर्ड परीक्षा के लिए। अभिक्रिया आपके सामने है Wurdz Fiting अभिक्रिया। इनका परिभाषा जो है आसान है, आप अपने एग्जाम में लिखोगे, क्या लिखोगे, जब शुष्क ईथर की उपस्थिति में, किनकी उपस्थिति में बाबू, शुष्क ईथर की उपस्थिति में एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड, एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को, ठीक है, एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को किनके साथ, सोडियम धातु के साथ क्या करोगे, गर्म करोगे। क्या करोगे, गर्म करोगे तो आपको एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा उत्पाद में। क्या प्राप्त होगा उत्पाद में, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा, ठीक है। इस अभिक्रिया को ही हम लोग क्या बोलते हैं, Wurdz Fiting अभिक्रिया बोलते हैं या कहते हैं। इनका परिभाषा आसान है बाबू, आप एग्जाम में लिखोगे जब शुष्क ईथर की उपस्थिति में एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को किनके साथ, सोडियम धातु के साथ क्या करने पर, गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है उत्पाद में, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होता है। इस अभिक्रिया को ही बाबू हम लोग क्या बोलते हैं, Wurdz Fiting अभिक्रिया बोलते हैं या कहते हैं। इनका परिभाषा जो है बाबू यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है, शुष्क ईथर, ठीक है, शुष्क ईथर की उपस्थिति में कराना है आपको अभिक्रिया एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को, इनकी उपस्थिति में एरिल हैलाइड तथा एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को किनके साथ कराना है, सोडियम धातु के साथ। क्या करोगे इनको आप गर्म करोगे, ठीक है, शुष्क ईथर की उपस्थिति में एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को सोडियम धातु के साथ क्या करोगे, गर्म करोगे तो आपको उत्पाद में जो है ना बाबू एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा, ठीक है। कौन सा हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा। इस अभिक्रिया को ही हम लोग क्या बोलते हैं, Wurdz Fiting अभिक्रिया बोलते हैं। ये वाला अभिक्रिया जो है ना इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है बाबू, इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है बाबू, ठीक है। चलिए इनका हम लोग रासायनिक समीकरण लिखते हैं। क्या लिखेंगे, रासायनिक समीकरण, ठीक है। Alkyl halide R single bond X, ये हो गया आपका एल्किल हैलाइड। एरिल हैलाइड, चलिए एरिल हैलाइड लिखते हैं। बेंजीन में आप क्या करोगे, एक्स, बेंजीन में एक्स समूह को जोड़ दीजिए, आप बन गया आपका एरिल हैलाइड। ये आपका एल्किल हैलाइड है, ये आपका एरिल हैलाइड है। इन दोनों को किनके साथ गर्म करना है, सोडियम धातु के साथ गर्म करना है। किसकी उपस्थिति में, शुष्क ईथर। तो यहां पे लिखना होगा ना उपस्थिति में शुष्क ईथर, ठीक है। इस प्रकार से हम लोग लिख देंगे शुष्क ईथर। ये आपका एल्किल हैलाइड हो गया, ये आपका एरिल हैलाइड हो गया, ये एल्किल हैलाइड, ये एरिल हैलाइड, इन दोनों के मिश्रण को सोडियम धातु के साथ इनकी उपस्थिति में आप क्या करोगे, गर्म करोगे, तो गर्म का सिंबल देना होगा, ठीक है। इन दोनों के मिश्रण को सोडियम धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में गर्म करते हैं। एक बात याद रखना, सोडियम धातु का दो अणु लेना, ठीक है, दो अणु लेंगे, ठीक है। अब ये दो सोडियम धातु का अणु, ये दोनों एक्स को लेकर टू एन एक्स के रूप में यहां से निकल गया, यानी आपका टू एन एक्स यहां से क्या हो गया, बाहर हो गया, ठीक है। टू एन एक्स यहां से क्या हो गया आपका, बाहर हो गया। सोडियम धातु का दो अणु लेना है, ये दो एक्स, एरिल हैलाइड का एक्स और आपका एल्किल हैलाइड का एक्स, ये, ये दोनों, ये दो सोडियम धातु के साथ टू एन एक्स के रूप में बाहर बच गया क्या, ये वाला समूह बचा है और आपका ये वाला समूह बचा है, ये दोनों एक्स जो है सोडियम धातु के दो अणु के साथ बाहर हो गया है, टू एन एक्स के रूप में यहां से निकल गया है। अब ये दोनों समूह आपस में इस प्रकार से जुड़ जाएंगे, यानी ये आपका बेंजीन में ये आर वाला एल्किल समूह जुड़ गया, यही तो आपका क्या है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, यही आपका क्या है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। तो ये वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया का क्या हो गया, रासायनिक समीकरण हो गया। तो इस प्रकार से आप वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण को भी क्या कर लो, क्या करोगे, <coughs> एग्जाम में लिखोगे, परिभाषा के साथ नीचे इनका रासायनिक समीकरण को भी लिखना क्या है, जरूरी है, ठीक है। तो इसी को हम लोग वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया बोलते हैं। ये वाला अभिक्रिया जो है धांसू अभिक्रिया है, तगड़ा अभिक्रिया है, जबरदस्त अभिक्रिया है बाबू, इस अभिक्रिया को छोड़ना नहीं, ये 2024 बोर्ड परीक्षा के लिए वेरी वेरी मस्ट इंपॉर्टेंट है। इनका परिभाषा आसान है बाबू, कुछ नहीं है, कुछ नहीं करना है। इसके परिभाषा में आपको लिखना शुष्क ईथर की उपस्थिति में, ठीक है, एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड तथा एरिल हैलाइड के मिश्रण को इनके साथ सोडियम धातु के साथ क्या करोगे, गर्म करोगे, ठीक है। जब गर्म करोगे तो आपको उत्पाद में क्या मिलेगा, ये आपको एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त होगा, ठीक है। इसी अभिक्रिया को हम लोग वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया बोलते हैं या कहते हैं। अब इसका रासायनिक समीकरण जो है इस प्रकार से लिख दोगे, ये आपका एल्किल हैलाइड हो गया, R single bond X, benzene समूह में एक्स को जोड़ दीजिए, ये आपका एरिल हैलाइड हो गया। ये दोनों के मिश्रण को किसके साथ, सोडियम धातु के साथ, तो सोडियम धातु का दो अणु लेना, शुष्क ईथर की उपस्थिति में आप क्या करोगे, गर्म करोगे, तो ये सोडियम धातु का दो अणु, ये दोनों एक्स को लेकर two N X, two N X के रूप में यहां से निकल गया, ये फेनिल समूह, ये आर आपस में जुड़ गया, बन गया आपका एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, बन गया आपका एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया बोलते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग क्या करोगे, अपने एग्जाम में लिखोगे बाबू। आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना बाबू। और जो बाबू हमारे चैनल पे नए हो उन बाबू से रिक्वेस्ट है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।